नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल जीवन जीने की कला में। दोस्तों, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को SUBSCRIBE करके हमारे साथ जुड़ जाएं, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि नई वीडियोज आप सभी को सबसे पहले मिले। आइए आज हमारे सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ श्रीमद् भागवत गीता से कुछ सीखते हैं, क्योंकि हमारे पूरे जीवन को सीखने के लिए कहीं से कुछ मिलता है, यानी कि निर्णय लेने की क्षमता हो या हर फील्ड में या सफलता चाहिए तो भागवत गीता से बड़ा कोई दुनिया में ग्रंथ नहीं है। इस ग्रंथ को सभी को अवश्य पढ़ना चाहिए अपने जीवन में। इसमें एक श्लोक है, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत। जब विश्व में वैदिक धर्म की स्थिति काफी खराब थी और लोग वेद वेदांत और परमात्मा में कोई आस्था नहीं रखते थे, धर्म में विश्वास रखने वाले लोगों के जीवन में निरंतर कमी आ रही थी, जीवन बद से बदतर होता जा रहा था और ऐसे में जरूरत आई धरती पर ईश्वर के आगमन की। लोगों के जीवन के उत्थान के लिए ईश्वर यानी कि स्वयं श्री कृष्ण भगवान ने मानव रूप में जन्म लिया। श्री कृष्ण के मानव अवतार ने संसार का उद्धार किया। भगवान श्री कृष्ण ने अपने उपदेशों की शुरुआत नवग्रहों में प्रथम सूर्यदेव से की, जिसमें उन्होंने सूर्यदेव को सनातन धर्म की शिक्षा दी। इस प्रकार से सूर्यदेव के बच्चे और उनके वंशजों ने सनातन धर्म अपनाया। द्वापर युग में भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को धर्म और अधर्म का महत्व समझाने के लिए सनातन धर्म की शिक्षा और गीता के उपदेश दिए। महाभारत काल में भगवान ने नर रूप में अर्जुन को यह शिक्षा दी। भगवान ने अर्जुन को माया के भ्रम जाल में डालकर उसको अपनी असलियत का पता चलने नहीं दिया। जी हाँ, इससे अर्जुन को भगवान श्री कृष्ण की शिक्षाओं के बारे में शंकाएं पैदा होने लगीं। अपने संदेह को व्यक्त करते हुए वह श्री कृष्ण जी से पूछते हैं। मूल श्लोक जो है अब जानते हैं क्या है।
यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानं धर्मस्य तदात्मनं सृजाम्यहम्। परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे।
यह श्लोक श्रीमद् भागवत गीता वस्तुतः महाकाव्य महाभारत के भीष्म पर्व का एक अंश है। इसके 18 अध्याय भीष्म पर्व के क्रमशः अध्याय 25 से बयालीस में वर्णित हैं। इसका अर्थ है, हे अर्जुन, जब धर्म की हानि और अधर्म की वृद्धि होती है तब तब मैं प्रकट होता हूँ। भावार्थ है, पार्थ, जब जब धर्म की हानि और अधर्म की वृद्धि होती है तब तब मैं ही अपने रूप को रचता हूँ, अर्थात साकार रूप में लोगों के सम्मुख प्रकट होता हूँ, साधु पुरुषों का उद्धार करने के लिए, पाप कर्म करने वालों का विनाश करने के लिए और धर्म की स्थापना करने के लिए मैं युग युग में प्रकट हुआ करता हूँ। श्री कृष्ण ने इस श्लोक में मैं स्वयं को यानी कि सृष्टा या रचयिता को कहा है और सृष्टा कोई और नहीं, स्वयं सृष्टि ही है। श्री कृष्ण जी ने धर्म को समझाते हुए कहा कि धर्म कोई जाति विशेष नहीं है, अपितु इस पूरी सृष्टि को जो गतिशील रखता है उसको धर्म कहा जाता है। संसार में चलाने वाला कोई ऊपर नहीं बैठा, वो कर्म ही है जो संसार को चलाता है। उन्होंने कहा कि इस सृष्टि को चलाने के लिए ईश्वर के कुछ नियम हैं, यानी कि ईश्वर ने कुछ नियमों की स्थापना की। जब जब इस सृष्टि को चलाने के स्थापित नियमों में कोई अवरोध उत्पन्न करता है तो उसका निवारण आवश्यक है। जब मनुष्य इन नियमों में हस्तक्षेप करता है उसका अवरोध स्वाभाविक है। उन नियमों के पालन का संचालन करने के लिए ईश्वर का अवरोध उन मनुष्यों का संहार करते हुए होता है जो ये नियम तोड़ रहे हैं। सृष्टि समय के साथ मनुष्यों के उत्थान के लिए सदैव अपने आप में और उसमें विद्यमान नियमों में परिवर्तन करती रहती है और करती रहेगी। इस श्लोक से भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को ये उपदेश देना चाह रहे हैं कि जितना हम इस सृष्टि के चलने में सहायक होंगे उतना ही ये सृष्टि हमारे अनुकूल होगी और जितना हम इसके प्रवाह में बाधक बनेंगे उतना ही प्रतिकूल परिणाम हमें प्राप्त होंगे। इसका उदाहरण हम सभी देख रहे हैं। दुनिया भर के वैज्ञानिक परेशान हैं पर्यावरण को शुद्ध करने से रिलेटेड और प्राकृतिक चीजें जो कि जीव जंतु से लेकर के एक चक्र बना हुआ है जीव जंतु का कि कौन सा जीव किस जंतु को खा करके जिंदा रहता है, और इसी के साथ साथ पेड़ पौधे खत्म होते जा रहे हैं। दुनिया भर के लोगों को और वैज्ञानिकों को समझ में नहीं आ रहा है इस चुनौती से कैसे निपटा जाए और कैसे ठीक किया जाए। इसी तरह के अन्य मुश्किलें जब जब पैदा होती हैं तो भगवान का रूप अवतरित होता है और वो इस समस्या का समाधान करता है। यानी कि दुष्टों की जब जब धरती पर संख्या बढ़ जाती है या किसी भी प्रकार के पाप की अधिकता हो जाती है तो उसको नष्ट करने के लिए ईश्वर स्वयं अवतार लेते हैं। इसी बात को श्री कृष्ण जी ने अर्जुन को समझाया और बताया इस श्लोक के माध्यम से। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। आगे आप सभी को अगर चाहते हैं कि गीता के अन्य श्लोकों पर भी या पूर्ण एपिसोड आप सभी के लिए हम बनाएं तो आप सभी अपने कमेंट्स के माध्यम से जरूर हमें बताएं। हम कोशिश करेंगे कि आप सभी के लिए और अच्छी जानकारियां लेकर के आएं। मिलते हैं आप सभी से नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।